दोस्तों, आज की इस वीडियो में additional eligible margin against holding के इस अमाउंट को डिटेल में एक्सप्लेन किया जाएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यह अमाउंट कहाँ से आया, क्या इस अमाउंट को बैंक में विड्रॉ कर सकते हैं, क्या यह अमाउंट आपका Main Balance है, क्या इस अमाउंट से हम शेयर्स बाई कर सकते हैं, और भी बहुत सारे डाउट्स जो आपके माइंड में चल रहे हैं, इन सब सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त मनीष कुमावत और wealth pool चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं additional eligible margin against holding का यह अमाउंट कहां पर शो होता है। इसके लिए आपको Angel one ऐप में फंड्स के सेक्शन में जाना है। उसके बाद यहाँ pledge Holdings पर क्लिक करना है। यहाँ आपको additional eligible margin against holding का अमाउंट शो हो जाएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं ये अमाउंट कहाँ से आया। दोस्तों, ये अमाउंट आपके डिलीवरी में होल्ड किए हुए शेयर्स के अमाउंट का अप्रोक्स अस्सी परसेंट अमाउंट है। ये अमाउंट ब्रोकर का लोन होता है, जो कि इन्वेस्टेड वैल्यू के शेयर्स को गिरवी रखकर ब्रोकर हमें देता है। ये अमाउंट इन्वेस्टेड वैल्यू का एट्टी परसेंट अमाउंट है। ब्रोकर कभी भी इन्वेस्टेड वैल्यू के बिहाफ पर हंड्रेड परसेंट अमाउंट को एज ए लोन हमें प्रोवाइड नहीं करता है। बाकी का बचा हुआ twenty percent broker hair cut के रूप में छोड़ देता है। केवल एट्टी परसेंट अमाउंट ही लोन के रूप में देता है। Share Market में Haircut क्या होता है यह जानने के लिए डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दिया गया वीडियो देखिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्या ये अमाउंट हमारा Main Balance है। तो दोस्त, जैसा कि हमने बताया है, ये ब्रोकर का लोन होता है, ये आपका Main Balance नहीं है। अगर आप जानना चाहते हो कि आपका Main Balance कौन सा होता है और कहाँ मिलेगा, इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दिया गया वीडियो देखिए। अब हम बात करते हैं क्या इस अमाउंट को हम यहाँ विड्रॉ पर क्लिक करके बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्त, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है, यह आपका Main Balance नहीं है, यह ब्रोकर का लोन है। तो दोस्त, यहाँ विड्रॉ का मतलब है अगर आप मार्जिन में लोन के अमाउंट से शेयर्स ले रखे हो तो आप विड्रॉ पर क्लिक करके अपने ब्रोकर के लोन को पे कर सकते हो। यहाँ विड्रॉ का मतलब है आप ब्रोकर के दिए हुए लोन को पे कर रहे हो, मतलब कि प्लेज किए हुए शेयर्स को अनप्लेज कर रहे हो। अगर आपने ब्रोकर का लोन ले रखा है और आप शेयर्स को अनप्लेज करना चाहते हो तो आपके पास अनप्लेज करने के दो तरीके हैं। या तो आप यहाँ पर विड्रॉ करके जिन शेयर्स को अनप्लेज करना चाहते हो उन्हें सेलेक्ट करके विड्रॉ कर दीजिए, आपके शेयर्स अनप्लेज हो जाएंगे। या फिर आप प्लेज किए हुए शेयर्स को डायरेक्ट सेल करते हो तो भी आपके मार्जिन में प्लेज किए हुए शेयर्स ऑटोमेटिक अनप्लेज हो जाएंगे। बाकी इन सभी टर्म्स पर डिटेल में वीडियो बनी हुई है, वह वीडियो आप डिस्क्रिप्शन और आई बटन में देख सकते हो। अब हम बात करते हैं क्या इस अमाउंट से हम शेयर्स बाई कर सकते हैं। तो दोस्त, आप इस अमाउंट को शेयर्स बाई करने में काम में ले सकते हो, लेकिन आप इस अमाउंट से डिलीवरी में शेयर्स बाई नहीं कर सकते हो। यह अमाउंट ब्रोकर हमें लोन के रूप में देता है, इससे हम मार्जिन में शेयर्स बाई कर सकते हैं।
अगर हम इस अमाउंट को यूज़ करके मार्जिन में शेयर्स बाई करते हैं तो ब्रोकर का लोन यूज़ करने की वजह से बाई एंड सेल के तो चार्जेस लगेंगे ही, साथ ही डेली बेसिस पर भी चार्जेस लगते रहेंगे। जब तक आप इस लोन के अमाउंट को यूज़ करते हो तब तक चार्ज लगते रहेंगे। दोस्त, अगर आप अभी बिगनर हो तो मैं आपको एक ही सलाह दूंगा, कभी भी लोन लेकर शेयर्स बाई ना करें, आपको बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। और साथ ही डेली बेसिस पर जो चार्ज लगेंगे वह अलग। अगर मैं इस पूरे वीडियो को समराइज़ करूँ तो कभी भी इस अमाउंट को यूज़ ना करें, ना ही कभी मार्जिन में शेयर्स बाई कीजिए, क्योंकि यह ब्रोकर का लोन होता है। जब आप ब्रोकर का लोन लेने के लिए प्लेज की रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते हो तो उसका मतलब है आपकी डिलीवरी में होल्ड किए हुए शेयर्स को ब्रोकर अपनी इच्छा से कभी भी सेल कर सकता है और अपने लोन के अमाउंट और चार्जेस को वसूल कर सकता है। इसलिए हमेशा डिलीवरी में शेयर्स बाई कीजिए, कभी भी मार्जिन लेकर शेयर्स बाई ना कीजिए। इस चैनल पर हम ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस डालते हैं जिससे आप अनवांटेड टैक्स एंड चार्जेस से बच सको। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में और एंड स्क्रीन पर आपको Angel Broking videos की playlist मिलेगी। इस playlist को सेव कर लीजिए और सभी videos वॉच कीजिए। हमारे लगभग सभी videos दो तीन मिनट के होते हैं। videos वॉच करने के बाद आपके कोई भी फालतू के चार्जेस और टैक्स नहीं लगेंगे। और साथ ही आप जानेंगे कि Angel one ऐप के सभी फीचर्स को कैसे यूज़ किया जाता है। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो में दी गई जानकारी हेल्पफुल लगी हो। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे आपसे कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो। Share Market से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप wealth pool का बिगनर्स का टेलीग्राम ग्रुप फ्री ज्वाइन कर सकते हो और अपने डाउट शेयर कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद।